दुर्ग जिला एसईसीयू की टीम एवं भिलाई नगर पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए मुखबिर की सूचना पर ऑटो चोरी कर उसे काट कर कबाड़ी को बेचने वाले गिरोह के नौ सदस्यों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है।
एसीसीयू की टीम ने मुखबिर की सूचना पर सोनकर मोहल्ला कैंप दो निवासी शेख फैजल और चंद्रशेखर आजाद नगर नंदिनी रोड निवासी अफजल खान को घेराबंदी कर कटिंग टूल्स के साथ पकड़कर पूछताछ की। आरोपियों ने पुलिस को बताया कि हुडको में खड़ी ऑटो की चोरी कर इसके इंजन तीन टायर को बेमेतरा के कबाड़ी वाहिद मोहम्मद और ऑटो बॉडी पार्ट्स के शबाब मेनन के पास बेचना स्वीकार किया। निशानदेही पर शेख फैजल अफजल खान से कटर मशीन वाहिद कबाड़ी के कब्जे से एक नक ऑटो इंजन, शबाब मेनन के कब्जे से कटा हुआ ऑटो का पार्ट्स बरामद कर जब्त किया गया। देवकर निवासी कबाड़ी योगेश निषाद, विजय निषाद, सद्दाम मोहम्मद, हाजी रफीक, जालबांधन निवासी लोकनाथ मतवारे के पास से पुलिस ने ऑटो क्रमांक C G zero four J B six seven six seven कबाड़ी सामान जब्त किया। उक्त कार्रवाई में भिलाई नगर से सहायक उप निरीक्षक लेखपाल साहू, प्रधान आरक्षक प्रेम सिंह, आरक्षक अमित वर्मा, अनिल गुप्ता और एंटी क्राइम साइबर यूनिट से सहायक उप निरीक्षक शमित मिश्रा, प्रधान आरक्षक राजकुमार दिवाकर, चंद्रशेखर वजीर, आरक्षक प्रदीप सिंह, जावेद खान, नितिन सिंह, रिंकू सोनी, अमित दुबे, रमेश पांडे, प्रदीप यादव का अहम योगदान रहा है। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए Sanjay Dubey.